ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपकदा मह्यं ददाति शं वदन्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरुं श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवं च श्रीरूपं सागरजातं सागररघुनाथं मितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादं सागरललिता श्रीविशाखंवितं च। नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते तमलकृष्णगोस्वामीति नामिने। नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामीति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषशून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। नमो विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिसिद्धांत सरस्वतीति नामिने। नमस्ते श्री वर्षवानाविदेवी दैत्याय कृपाब्धये कृष्ण संबंध विज्ञानं दायिने प्रभवे नमः। माधुर्य जल प्रेमाद्य श्री रूपानुग भक्तिद श्री गौर करुणाशक्ति विग्रहाय नमस्ते। नमस्ते गौरवाणी श्रीमूर्तये दिनतारिणे रूपानुग विरोधाप सिद्धांत द्वन्द्वहारिणे। नमो गौरकिशोराय साक्षात् वैराग्यमूर्तये विप्रलम्बरसम्बोधे पदम्बोजायते नमः। नमो भक्तिविनोदाय सच्चिदानन्दनामिने गौरशक्तिस्वरूपाय रूपानुगवरायते। गौरवीर्भावभूमेस्तं निर्दिष्ट सज्जनाप्रिय वैष्णव सर्वभौम श्री जगन्नाथाय ते नमः। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामे गौरीतिसे नमः। पंचतत्त्वात्मकं कृष्ण भक्तरूपस्वरूपकं भक्तवतार भक्तख्यां नमामि भक्तशक्तिकाम्।
हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमस्तुते। जयतां सुरतौ पङ्गोर्मम मन्दार्मतिर्गति मत्सर्वस्य पदाम्भोजो राधामादनमोहन। दिव्याद्वृन्दारण्यकल्पदुर्मद श्रीमारत्नागारसिंहासनस्थो श्रीमद् राधाशीलगोविन्ददेवो पृष्ठालिभिः सेव्यमानो स्मरामि। श्रीमान् रासरसारं हि वंशिवाटतस्थित कर्षन् वेणोशनैर्गोपी गोपीनाथ श्रेयस्तु नः। तप्त काञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। जय जय श्री राधारमण, जय जय नवल किशोर, जय गोपी चित्त चोर प्रभु, जय जय माखन चोर। श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे। श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे। राधे गोपाल भज मन श्री राधे। श्री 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 राधे जय जय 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 राधे। जय राधे गोपाल भज मन श्री राधे। श्री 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 राधे जय जय राधे। श्री राधे जय जय राधे। श्री राधे जय श्याम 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 राधे। जय राधे गोपाल भज मन श्री राधे। राधे गोपाल भज मन श्री राधे। श्री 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 राधे जय राधे। श्री राधे जय राधे। श्री राधे जय राधे। श्री राधे जय राधे। बोलो श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे। राधे गोपाल भज मन श्री राधे। श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे। राधे गोपाल भज मन श्री राधे। श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे राधे गोपाल सभी बोलिए। भज मन श्री राधे बोलो श्री राधे घनश्याम राधे श्री राधे घनश्याम राधे बोलो श्री राधे श्याम राधे श्री राधे श्याम राधे श्री राधे गोपाल भज मन श्री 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 राधे भज मन श्री राधे भज मन श्री राधे बोलो श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे श्री राधे गोपाल भज मन श्री राधे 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 भज मन श्री राधे। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की।
बोलिए श्री बाल कृष्ण लाल की जय। श्रीमद्भागवत महापुराण की जय। ग्रंथराज श्रीमद्भागवत महापुराण की जय। जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की जय। श्रील गुरुदेव महाराज की जय। श्री राधा रामचंद्र भगवान की जय। जय जय श्री राधे श्याम। द्वारिकाधीश की जय। परम मंगलमय परात्पर अखिलेश्वर अकारण करुणा वरुणालय भक्तवांछ कल्पतरु तरुंद की पीताम्बर धारी श्री बालकृष्ण लाल की वांग्मय प्रतिमूर्ति श्रीमद् भागवत महापुराण।
प्यारे प्रभु प्रेमियों, गोविंद की महात कृपा मेरे परम आराध्य ठाकुर श्री राधा माधव हरि जी गौरनिताई श्रीनाथ जी गोपाल की अनुकंपा और गो ब्राह्मण संत सेवी वैदिक वांग्मय का सर्वोच्च सदग्रंथ श्रीमद् भागवत, जिसका सप्ताह सप्त दिवस ये भक्ति अनुष्ठान जिसे हम भागवत सप्ताह ज्ञान यज्ञ के रूप में जानते हैं, का शुभारंभ करते हैं। इस तरह से कि कन्हैया ने बांसुरी बजाया और सारे गोपियों को अपने पास बुलाया। जो हम सुने सुन रहे थे कि गोपियां जो हैं जीव है, और बुलाने के बाद उनका सत्कार भी किया और बाद में सत्कार करने के बाद फिर क्या करते हैं, उसको ठोक पीट कर कह देते हैं कि तुम लोग घर चले जाओ, हाँ? यहाँ रात्रि के समय इस तरीके से आना शोभा नहीं देता है। तो अलग अलग परमात्मा जीव को सत्कार करते हैं, लेकिन सत्कार करते करते ठोक पीटने का कारण एक ही है कि वो देखते हैं कि ये जीव कच्चा है कि पक्का है। क्योंकि यदि संसारिक वासनाओं को लेकर के आया है प्रभु के पास, तो इसका आना व्यर्थ है। इसीलिए परीक्षा के हेतु प्रभु ने अपने मुखारविंद से पतिदेव का, बच्चों का, परिवारों का सेवा का बखान करते हैं, उनकी प्रशंसा करते हैं, ताकि यदि थोड़ा भी मन जीव का उनमें होगा तो प्रभु के, स्वयं प्रभु के मुंह से ही ऐसा सुनने के बाद तो जरूर ये लोग लौट कर जाएंगे। और यदि वास्तव में मन प्रभु में लगा है तो कितनी भी संसारिक, संसार की कितनी भी प्रशंसा कितने भी प्रशंसा संसार के विषय में करें, फिर भी उनके तरफ, उस संसार की तरफ मुंह मोड़ने वाला नहीं है। ये कदापि हो ही नहीं सकता है। जिसका मन एक बार कन्हैया के चरण कमलों में लग चुका है, जम चुका है, वो कदापि संसारिक कामनाओं या संसारिक चीजों में कितने भी उसका बखान किया जाए, स्वयं भगवान भी कर यदि कर ले तो वो भी ऐसे पक्के भक्तों का मन या मुंह उस तरफ मोड़ने वाला नहीं है। और ये बात सिद्ध कर दिया गोपियों ने। गोपियों को परीक्षा ले रहे थे, इसीलिए कन्हैया नाना प्रकार के बातें कहकर गोपियों को लुटाने के लिए कभी स्त्री धर्म, कभी पति धर्म, कभी बच्चों का धर्म, कभी सास ससुर की सेवा का धर्म, नाना प्रकार के बात कही, पर गोपियों ने एक भी नहीं सुना। उनका तो बस एक ही था मन कि भगवान कन्हैया के चरण कमलों में रहें। उनका चरण भगवान भगवान कन्हैया के चरणों में ही उनका मन लगा हुआ था, जमा हुआ था, तो जाने का तो प्रश्न ही नहीं होता है। तो भगवान ने जितने भी प्रशंसा किया, कितना भी भाषण क्यों नहीं किया, पर उस तरफ मुंह मोड़ा ही नहीं। और ये बात सिद्ध कर दिया गोपियों ने कि वो लोग कृष्णमयी है, संसारिक मयी नहीं है। तो जब इस प्रकार से ये लोग पास हो गए अपने परीक्षा में, कन्हैया ने तो कन्हैया तो हर समय परीक्षा लेते हैं, ये पक्का है कि कच्चा है, हा? अपने भक्तों को वो थोड़ा अहम भी आ गया तो अहम होने भी नहीं देते हैं। कन्हैया को बिल्कुल अहम पसंद पसंद नहीं है, विशेष करके अपने डिवोटीज के ऊपर, अपने भक्तों के ऊपर ये अहम का थोड़ा सा भी अगर दाग लग गया, थोड़ा सा भी अहम का बीज जागृत हो गया तो कन्हैया उसको नष्ट कर देते हैं। तो इसी प्रकार गोपियों को भी परीक्षा ले लिया और अंततः गोपियों ने सिद्ध कर दिया, वो लोग सांसारिक माई नहीं है, वासना वासनाओं से भगवान के पास आए नहीं है, वो वासना मुक्त हैं और कृष्णमयी हैं। तो गोविंद जब देखा कि इतने कहने पर भी इनका मन सांसारिक चीजों के प्रति आसक्त नहीं है, तो बहुत प्रसन्न हुए।
कन्हैया बहुत प्रसन्न हुए और गोपियों के साथ रास विहार करने लगे, ऐसा लिखा है। और गोविंद के साथ में जब गोपियां रास करते हैं ना, देखो बड़ी सुंदर झांकी है। बीच में प्रिय पति की झांकी, चारों तरफ हजारों कृष्ण, हजारों गोपियां, यूं सी झांकी, ऐसा झांकी देखने को मिल रहा है कि चारों तरफ कन्हैया है और गोपियां हैं। और कन्हैया जब रास विहार जब करने लगे तो दो दो गोपियों के बीच बीच में माधव ब्रज के संत कहते हैं कि प्रत्येक दो गोपियों के बीच में कन्हैया थे, मेरे गोविंद थे। तो इस प्रकार से ब्रज के संत लोग कहते हैं कि गोपियों के मन में थोड़ा सा अभिमान हो गया। देखिए, जब कन्हैया इस प्रकार से गोपियों को ऐसा लग रहा था कि कन्हैया मेरे पास ही है, मेरे साथ ही है, प्रत्येक गोपियों को ऐसा महसूस हो रहा था कि कन्हैया मेरे साथ ही है। उनको हजार कन्हैया दिखाई नहीं देते थे, उनको अपने साथ का कन्हैया दिखाई देता था बस। प्रत्येक गोपी, लेकिन कन्हैया थे प्रत्येक गोपी के साथ। तो थोड़ा अभिमान हो गया। यही मनुष्य की, यही मनुष्य की बहुत बड़ी गलती है। कोई बहुत मूल्यवान वस्तु इसको सस्ते में मिल जाए तो क्या होता है, धीरे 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 उसके नजरों में उसका महत्व कम हो जाता है। हम लोग सांसारिक दृष्टि में भी देखते हैं काफी कि लोग पहले बड़े भक्ति भाव से, बड़े सेवा भाव से आते हैं, विशेष करके मंदिरों में जब ज्वाइनिंग करने के टाइम में बड़ा अच्छा रुचि लेके इतना प्रेम से आते हैं, सेवा भी करते हैं, मन भी लग जाता है, हा? लेकिन कई साल सेवा करने के बाद पश्चात जब वो लोग दीक्षित हो जाते हैं या पद प्राप्त हो जाता है, तो जिसके कृपा से, जिन भक्तों के, जिन गुरुओं के, जिन संतों के कृपा से वो लोग ने ज्ञान लिया है, ज्ञान सीखा है, हा? और ज्ञान प्राप्त किया है, और उनकी कृपा से ही उनको यदि पद भी प्राप्त मिल जाए तो पद जैसे प्राप्त हो जाता है तो क्या होता है, वो गुरुजनों का, वो संतजनों का, वो भक्तजनों का, वो टीचरों का कीमत यानी कि उनका मूल्यवान, उसका महत्व कम हो जाता है उनके लिए, क्योंकि अभिमान बढ़ जाता है। हाँ? तो जब अभिमान धीरे धीरे बढ़ जाता है कि मैं मालिक हूं अभी और ये कुछ नहीं है, ये दास है, हाँ? तो इस प्रकार से वो हम जैसे बोलेंगे वैसे ही करना पड़ेगा, हम जैसे चाहेंगे वैसे ही करना पड़ेगा, क्योंकि हम स्वामी हैं और ये सेवक हैं। तो ऐसे मनस्थिति हो जाती है और ये आम अड्डा जमा लेता है मन में। तो ये बहुत ही सामान्य बात है कि जो पूर्ण रूप से कृष्णमय नहीं है तो ऐसे ऐसे व्यक्तियों को जल्दी अड्डा जमा देती है ये अहम। इसलिए मालूम इसी तरह इसी से मालूम पड़ जाता है कि कौन सा व्यक्ति असली में कृष्ण माया है, हाँ? क्योंकि जो असली में कृष्ण माया है वो तो भगवान कृष्ण को ही स्वामी समझता है और अन्य चीजों को सबको दास के रूप में ही देखता है, क्योंकि जीरे जीवेर स्वरूप होए कृष्ण र नित्य दास, सभी कृष्ण के दास हैं। और अपने आप को तो विशेष करके सबके दासानुदासानुदासानुदास ये ऐसा भावना रखता है। तो यदि ऐसा नहीं है तो वो पक्का हुआ नहीं है, या बल्कि वो कच्चा हुआ है। तो ये जीवों का बड़ा कमजोरी यही है कि बहुत जल्दी ही थोड़ा कुछ मिलते ही मनुष्य को अहम हो जाता है। यदि कोई ज्यादा अमूल्य ज्यादा अमूल्य निधि उसको मिल जाए तो फिर अपने स्वभाव को, अपने स्वभाव के वश में होकर उसका महत्व को कम आने लग जाता है। तो ये अभिमान के कारण से ऐसा होता है। तो देखिए गोपियों को, गोपियों जैसे भक्तों जो ऊंचे कोटि के भक्त हैं उनके मन में भी अभिमान आ गया। तो हम लोग जैसे साधारण व्यक्तियों को तो साधारण व्यक्तियों की तो बात ही क्या करना है। तो गोपियों को थोड़ा सा अहम आ गया। <laughs> हम ज्यादा सुंदर हैं ना, हमारे सुंदरता पर मोहित होवे, हमारे सुंदरता पर मोहित होकर के कन्हैया रास करते हैं, कन्हैया रास कर रहे हैं, तो वो लोग को अपना सुंदरता पर मोह हो गया, अहम हो गया, हाँ? और राधा रानी को भी थोड़ा मान हो गया कि गोपियों में और हम में कोई अंतर ही नहीं है, हाँ? जैसा इनके साथ रास करते हैं वैसे ही मेरे साथ कर रहे हैं, जैसा इनके साथ रह रहे हैं वैसे ही मेरे साथ रह रहे हैं। तो मेरा और इनमें ऐसा महसूस हो रहा है, होता है कि मेरा और गोपियों के संबंध कृष्ण के साथ बिल्कुल एक ही जैसा लगता है, कोई भिन्न ही नहीं है। तो ऐसा उनको थोड़ा महसूस हो रहा था, उनको थोड़ा सा हाँ क्या बोलते हैं, चिंता हो रहा था, क्योंकि गो राधा रानी समझती थी कि सब गोपियों में से श्रेष्ठ तो मैं ही हूँ, और है भी ऐसे भी वास्तव में तो। लेकिन यहाँ पर जिस तरीके से कृष्णा प्रत्येक गोपियों के साथ साथ रास रच रहे हैं, उस परिस्थिति को देखने के बावजूद, देखने के बाद तो राधा रानी का कोई स्पेशलिस्ट, उनको कोई स्पेशल स्थान तो दे रहे नहीं है, क्योंकि सबके बीच में कन्हैया है, तो इसलिए राधा रानी को ऐसा महसूस हो रहा है। दासम ततसौ भगमदम, कन्हैया ने सोचा यहाँ तो बड़ा गड़बड़ होने लगा है जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। वैसे तो रास जो हुआ है यहाँ, इसके दो भाव हैं। एक भाव एक भाव है कि गोपियों के संग प्रभु रास जब कर रहे थे तो कामोदीप्त बाड़ा काम को बल मिला। यहाँ पे श्रीधर स्वामी जी टीका करते हैं, उनका उन्होंने अपना भाव प्रकट किया है कि उदत धर्मस्तवयम उत्तम वयम का मतलब होता है काम को बढ़ाना, काम को बढ़ाना नहीं बल्कि प्रभु ने काम को आकाश में उल्टा ही लटका दिया। उत्तम वयम, उत्तम मतलब, उत्तम वयम का मतलब काम को बढ़ाना नहीं होता है। यहाँ पर तो प्रभु ने काम को उल्टा ही आकाश में लटका दिया है। काम का बड़ा काम का वहां पर प्रवेश बिल्कुल नहीं है। प्रतासम ततसौ भगमरम ऋषभानम च केशव प्रशमाय प्रसनाय तत्रैवान तरधीयतः। गोपियों के सौभत मधु मेरे गोविंद ने जब देखा तो तत्रैवान तरधीयत प्रशमाय प्रसनाय, गोपियों के अहम का प्रशमन करने के लिए, राधा रानी को प्रसन्न करने के लिए, किशोरी को प्रसन्न करने के लिए, किशोरी को संग लेकर के तत्रैवांतरधीयत, बीच में ही अंतर्ध्यान हो गए। अब, अब जब कन्हैया बीच में अंतर्ध्यान हो गए तो गोपियों ने देखा अभी तो कुछ मिनट पहले तो यहीं पर थे कन्हैया, अब कहाँ चले गए? गलबैया में तो नहीं। वियोग में होने पर उसका महत्व वापस समझ में आने लगता है। जब पहले तो जब फेमिलियरिटी ज्यादा हो जाती है तो वो क्या होता है, उसका कीमत कम हो जाता है, पर जब बिछोड़ हो जाता है तो फिर उसका कीमत वापस बढ़ने लगता है। हम लोग ये अपने जीवन काल में भी देखते हैं, जानते हैं, काफी परिस्थिति में अनुभव भी किए होंगे। हाँ? तो इस प्रकार से अभी अभी थोड़ा अभिमान हो रहा था, अभी कन्हैया वहां से अंतर्ध्यान हो गया, तो इधर उधर ढूंढने लगे, कहीं छिपे है कि, आ? जब ढूंढा तो देखा नहीं, तो बस अब उनको इसका महत्व समझ में आने लगा है। अभी अभी सब इधर उधर देख रहे हैं और चिल्ला रहे हैं कि हे श्री कृष्ण कहाँ हो, हे कन्हैया, हे प्राणेश्वर कहाँ हो, हे प्राण वल्लभ कहाँ हो, हे जगदीश्वर कहाँ हो, हे जगधारा कहाँ हो, हे प्रिय, हे प्रियतम किधर हो आप। तो इस प्रकार से गोपियां विलोप करती रही है, विलोप करने लगी। और ऐसे विलोप करते करते कन्हैया को पुकारते पुकारते घोर जंगल में रात्रि के समय इधर से उधर, उधर से इधर भटक रही है, कन्हैया को ढूंढ रही है। अच्छा, प्यार से बोलिए जय श्री कृष्ण। देखो, प्रेम की कई अवस्था होती है। तो प्रेम की एक अवस्था ये है कि जब प्रियतम की वियोग में रोना, प्रियतम की वियोग में रोना प्रेम की और अवस्था है कि प्रियतम के वियोग में उससे मिलने के लिए तड़पना प्रेम की और भी ऊंची अवस्था है जो प्रियतम के वियोग में इतना तन्मय होकर, इतना तन्मय हो जाना कि वे पता ही न चले कि हम जड़ हैं या हम जड़ से बात कर रहे हैं कि चेतन से, हम जड़ हैं चेतन हैं, या जड़ से बात कर रहे हैं या चेतन से बात कर रहे हैं, वो बिल्कुल भूल जाती है सब कुछ। तो ऐसे ऐसे कई परिस्थिति होती है जब व्यक्ति का, व्यक्ति किसी से प्रेम करता है, वास्तव में प्रेम करता है, तो प्रेम करने वाले का अवस्था ऐसा होता है। हम्म।
कोजड़ को चैतन्य न कछु जानत विरही जन। मतलब हमारे ब्रज के जो संत है ना, ऐसा लिखते हैं कि जड़ से बात कर रहे हैं, चेतन है या जड़ है उनको पता ही नहीं है, गोपियों को पता ही नहीं चल रहा है। वो चेतन है और जड़ से बात कर रहे हैं। देखिए ये प्रेम का एक अवस्था है। को जड़ को चैतन्य न कछु जानत विरही जन, ये संतों का कहना है। जो जड़ से बात कर रहे हैं या चेतन से बात कर रहे हैं, उनको पता ही नहीं चलता है ऐसी परिस्थिति में। ये प्रेम की दूसरी अवस्था है। और प्रेम का एक और स्टेज होता है, ऊंचे स्टेज, उच्च स्तर का स्टेज होता है, जो सज्जनों कि जिसके वियोग में हम रोते हैं उसका चिंतन करते हैं, यानी कि करते करते एक स्टेज ऐसी आती है कि हमें लगता है कि वही हम हैं। इतना पागलपन आ जाता है कि अपने आप को ही किसी चीज को जब प्यार इतना करते हो, इतना करते हो, जब करने के बाद जब सामने न हो तो उसका वियोग में इतना पागल हो जाते हैं कि उसको अपने आप को ही उसी चीज को समझने लगते हैं। हाँ? वही हम है, कृष्णो हम पश्यति गति, ऐसा हाँ, कहा गया है। तो क्या हुआ, पहले गोपियां खूब रोई, कहाँ हो प्राण बल्लभ, कहाँ हो कृष्ण, कहाँ हो कन्हैया, कहाँ हो प्रियतम, हाँ?
तो इस प्रकार से ढूंढा, कहाँ हो प्रियतम, कहाँ हो कन्हैया। जब कन्हैया इस प्रकार से ढूंढने पर भी नहीं दिखाई दिए, तब इनकी जो तन्मयता आ गई, इनमें इतनी तन्मयता आ गई कि सामने पीपल का पेड़ पड़ा था, उसको पूछ रही है, आपने कृष्ण को देखा है? गलती है हमारी, अपराध है हमारा, इस हाड़ मांस शरीर के प्रति हम जो, इस हाड़ मांस शरीर के प्रति अहम जो हमने किया, या हमारे ऊपर हो गया, हमें जो नहीं होना चाहिए था। आप तो वृक्षों में बड़े आदरणीय हो, वृक्षों में सब आपकी पूजा करते हैं, मनुष्य सब पीपल को पूछते हैं, बताओ ना कहाँ छुप गए हमारे गोविंद। अब देखो पीपल ने तो जवाब नहीं दिया। एक गोपी बोली, ये भी अभिमानी हो गया हमारे जैसा, अब ये देखा भी होगा तो थोड़ी ना बताएगा। दुनिया दुनिया पानी चढ़ाते हैं ना इनको, दुनिया इनकी पूजा करते हैं, तो इसलिए इसमें भी अभिमान हो गया, इसमें भी अहंकार हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं। तो पीपल ने तो जवाब नहीं दिया, तो और आगे चले। बगल में खड़ा था बट वृक्ष, और बट वृक्ष से भी पूछने लगी कि आप, हाँ, आप बताओ ना श्रीमान, आप तो वृक्षों में वयोवृद्ध हो जी, वृक्षों में वयोवृद्ध हो जी, वयोवृद्ध कहलाते हैं, लंबी दाढ़ी है आपका, कहीं देखा है आपने गोविंद को, बताओ ना। अब ऐसी गलती अपन नहीं करेंगे कभी भी, हाँ, बिल्कुल नहीं करेंगे।
तो बस वट वृक्ष को पूछने पर वट वृक्ष ने भी जवाब नहीं दिया। तो दूसरी गोपी फिर बोलती है, इनकी तो बुद्धि हाँ, क्या बोलते हैं, शट शट हो गया है, बेचारा बूढ़ा हो गया है ना, हे भगवान। तो इस प्रकार से बहुत ही चिंतित है गोपियां, हाँ, जिससे भी पूछते हैं उनको कन्हैया के विषय में कोई बताता नहीं है। क्वाची तुलसी कल्याणी गोविंद चरण प्रिय, हे गोविंद के चरणों की परम प्रिय तुलसी देवी। अभी तुलसी देवी के पास पहुंच करके गोपियां पूछ रही है कि हे गोविंद के चरणों की परम प्रिय तुलसी देवी, बताओ श्री कृष्ण कहाँ हैं, क्योंकि आप तो उनके चरणों में चढ़ती हो देवी, आपको तो अवश्य मालूम होगा। पर देखिए तुलसी ने भी कोई जवाब नहीं दिया। तो एक गोपी बोली, ये तो हमारी सौत है, हमें क्यों भला बताएगी, हा? यदि देखा भी होगा तो बताएगी थोड़ी ना। जिन चरणों की हम चाह रखती है उनको तो रोज चढ़ती है ना ये। अब लो कर लो बात, उनको तुलसी भी सौत दिखाई देती है। हा? अभी बताएं क्या, नाम पुण्यक, ये चंपक, कन्नेर, ये अलग अलग पुष्पों से, अलग अलग वृक्षों से अभी पूछ रहे हैं। सबसे पूछा और सभी लोग ने, सभी लोग को पूछा, सभी लोग ने कोई जवाब नहीं दिया कन्हैया के विषय में, किसी ने बताया नहीं। तो अंततः पृथ्वी से भी पूछने लगी गोपियां। पृथ्वी को जाकर के पूछ रही है अभी गोपियां कि पृथ्वी माता कहीं तुमने देखा है क्या कन्हैया को? हाँ, किधर है कन्हैया?
किंते कथम छितपयो वत केशवा केशवान गिरी। कहते हैं कि हे पृथ्वी माता, तुमने कौन सी तपस्या की, कौन सी तपस्या करी जिसके कारण गोविंद का चरण स्पर्श तुम्हें रोज प्राप्त होता है? बताओ कहाँ चले गए? क्योंकि कहीं भी अगर गए हैं तो वो उड़ करके तो चले नहीं गए हैं, अवश्य भी नहीं गए होंगे, वो चल करके ही गए हैं। और यदि चल करके गए हैं तो तुमसे अलग नहीं रह, नहीं है, यानी कि तुमसे अलग रह ही नहीं सकते। मतलब यह कहीं भी इस प्रकार से जब पूछ रही है कोई भी जवाब नहीं दे रहा है। अभी पृथ्वी माता से पूछा तो यहाँ भी जवाब उनको नहीं मिला। तो क्या हुआ? अब गोपियां सब पुकार रहे हैं कि हे श्री कृष्णा कहाँ हो, हे श्री कृष्णा कहाँ हो। ढूंढते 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 हम गोपी हैं ये भाव खत्म हो गया। मैं ही कृष्ण हूं ये भाव जग गया। कृष्णो हम पश्यति गति, क्योंकि लाली मेरे लाल की जित देखू उत लाल, लालन देखने गई मैं हूं हे गई लाल। ऐसा ब्रजवासी कहते हैं कि ब्रह्मविद ब्रह्मैव भवति, ब्रह्मविद ब्रह्मैव भवति। वेदांत दर्शन के अनुसार तो जिसका चिंतन तुम ज्यादा करोगे, यो ये श्रद्धा सैव स, गीता में भगवान कहते हैं ना कि जिसके प्रति हम श्रद्धा करते हैं ना, तो हमारा श्रद्धा स्पर्श हाँ, तो हमारा श्रद्धा स्पद है, तो धीरे धीरे वो क्या होता है, हमारा श्रद्धास्पद हमारा जीवन में लग जाए। भूतानि यन्ति भूतेज्य यन्ति मध्य जिनोपि माम। गीता में कहते हैं कन्हैया, हाँ, कृष्ण कहते हैं कि जो भूत प्रेत की उपासना करते हैं, मरने पर भूत प्रेतों बन जाते हैं, हाँ, ये तो कंफर्म है। और जीवित अवस्था में भी यदि आप देखें तो उनका चेहरा भूत जैसा ही होता है। आप ध्यान, ध्यान, ध्यान से देखना, जो भूत, ये भूत फूत की जो या भक्त हैं या ऐसा ये झांकी करते हैं, ये झाड़ा फूका जो करते हैं ना, उनका चेहरा देखने लायक का है। आप देखो, भूत को तो बाद में देख लेना, पहले इनका चेहरा देख लो। उनका चेहरा ऐसा ही लगता है, भूतों का जैसे ही होता है। लेकिन राम कृष्ण की जो पूजा करेंगे, माँ का उपासना करेंगे, तो उनका, उनका चेहरे की सौम्यता तुम्हारे जीवन में आएगा। ऐसा शास्त्र में लिखा है, ऐसा गीता में लिखा है। अब देखिए, कन्हैया के विरह में गोपियां लोग सोच रही है कि मैं ही कृष्ण हूं। और एक गोपी ने तो कहा, आ जाओ ब्रजवासियों, डरने की कोई जरूरत नहीं है, मैंने गोवर्धन उठा लिया है। इंद्र को कितना भी बरसात बरसाने दो, आहा, डरो नहीं, मैं हूं ना। मुंह खोल के अग्नि को पी रही है, दावाग्नि पान कर रही है गोपियां।
यो यो कली काजर धोरी धूमर अगुला की टुटकन मुटकन सो सब गौ चराने जा रहे हैं। गौ चराने सभी लोग जा रहे हैं, कन्हैया भी, हाँ, कन्हैया जी। तो इस प्रकार से सारी के सारी कन्हैया की लीला अभी ये लोग नकल कर रहे हैं। हाँ? पूरा द्वारा कन्हैया का लीला हो रही है गोपियों के द्वारा। तो देखिए सुखदेव जी महाराज कहते हैं ये गोपियां कर नहीं रही है, बल्कि ये सब ऑटोमेटिक हो रहा है। हाँ, गोपियों के द्वारा ऑटोमेटिक ये सब हो रहा है, ऐसा सुखदेव जी महाराज कहते हैं। ये गोपियों ने कृष्ण के लीला का अनुकरण नहीं किया। देखो अनुकरण तो उसको कहते हैं जहां ये पता है कि नाम तो मेरा रामचंद्र दास है, पर पाठ रामायण का करें। ध्यान देना, अनुकरण तो उसको कहते हैं कि मैं हूं तो कुछ, लेकिन कर रहा हूं कुछ। जहां मैं हूं ये भाव ही खत्म होगा, हो जाए, जिसका चिंतन में लगे मैं वही हूं, ये तादप्य पनस्थिति है, ये तादप्य भाव है, हाँ, भाव है। और यो दोहने मथनो पले पल, गोपिया, हाँ, गोपियां का तो जीवन कृष्ण के चिंतन के लिए है। वो गाय भी, हाँ, दोती है ना गोपी, भागवत में लिखा है ऐसा, वो गाय दोती है, हाँ, घुटकों में लगी है मिट्टी, और गाय के नीचे बैठ, हाँ, बैठ के गाय दू रही है, और मटकी की तरफ देखा तो लगा कि मटकी में कन्हैया बैठा है, और गाय की जो धार है स्तन की सीधे लाला की मुंह में जा रहा है।
माखन बेचने के लिए जाई जा रही है गोपी, माट गांव में चले गई और चिंतन है कृष्ण का, चिंतन कृष्ण का चल रहा है। कोई माखन लिया, कोई मिश्री लिया, कोई दही लिया, बहुत मीठा है, बहुत ताजा है। कोई माखन लो, कोई दही लो, बड़ा ताजा है, ले लो। कोई माखन लो, कोई कन्हैया लो, कोई कृष्ण लो, कोई गोविंद लो, बड़ा ताजा है, बड़ा मीठा है। कोई कन्हैया लो, बड़ा स्वादिष्ट है, लो कर लो बात। माखन बेचते बेचते कृष्ण को भी बेचना शुरू कर देती है। तो वो कह, हैं, वो कहती है, ये कर रही है, करती है, ऐसा नहीं, हाँ? वो करती नहीं थी वैसा, वो ऐसा ऑटोमेटिक हो जाता था। हाँ? वो बेचने गई थी दुकानों में दही माखन मिश्री, <laughs> पर बेचते बेचते दही ले लो, माखन ले लो, मिश्री ले लो, बोलते बोलते मीठा है, ऐसा बोलते बोलते कृष्णा ले लो, कन्हैया ले लो, कन्हैया मीठा है। तो ऐसा उनके मुंह से ऑटोमेटिक हो रहा है कि इतना तन्मय हो गए कृष्ण के प्रति। हम्म तादाप्यनपन्न स्थिति है, इसको बोलते हैं। ये तादात्म्यनपन्न स्थिति बोलते हैं इसको। तो गोपियां जो कहती हैं मैं कृष्ण हूं, लीला का जो लीला रच रही है, ये लीला कोई पूर्व नियोजित नहीं है, आयोजित नहीं है, ये ऑटोमेटिक हो रही है। और बहुत देर हुई, पूरे ब्रज में सारे लीलाएं जो कन्हैया ने करी वो सब दोबारा रिपीट हो रही है। फिर थोड़ी देर में लगा नहीं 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 नहीं, हम कन्हैया थोड़ी हैं, हम तो गोपी हैं। फिर उनको गोपी भाव पुनः प्राप्त हो गया और वो आवेश एक क्षण के लिए चला गया।
और जब वो लोग थोड़ा आगे चले गई तो राधा रानी से, राधा रानी ने सोचा कि मैं यदि गोविंद के साथ रही, गोपियों से दूर रही, तो उनको कृष्ण नहीं मिल सकता। इसलिए राधा रानी ने छोटा सा नाटक किया। न पारहेयं चलितुं नयामान तत्रतिमानः। अरे जी, मुझको कहाँ ले जा रहे हो? मुझसे तो चला ही नहीं जा रहा है। कन्हैया बोले, चल नहीं सकती तो कंधे पर बैठो। गोविंद ने ऐसे झुक करके इशारा किया। लाडली लाडली हाँ, राधा रानी बैठने लगी तो गोविंद वहां से भी अंतर्ध्यान हो गए। हाँ, गोविंद वहां से भी अंतर्ध्यान हो गया, राधा रानी से भी। मेरे प्रभु अंतर्ध्यान हो गए। अब राधा रानी के पास सारे गोपियां ढूंढते हैं, कन्हैया को ढूंढते ढूंढते वहां पर आ गई और बोले, आपको भी छोड़ गए, जो कमी तुम्हारे जीवन में आई सो मेरे जीवन में भी आ गई। इसीलिए हमें भी यहीं पर छोड़कर चले गए। हाना तन्मणः पृष्ठ त्वासि त्वासि महाभुज दास्यस्ते कृपणामायि सखे दशय धन्निधिम्। अब यहाँ गोपियों ने अपने मन की बात कही। हाँ, यहाँ पर अपने, हाँ, गोपियों ने अपने अपने मन की बात कही है।
हाँ नाथ, हमारे वृंदावन के पांच रंगीले ठाकुर हैं। संतजन कहते हैं कि जब गोपियों ने कहा कि हाँ नाथ, तो श्री गोपीनाथ जी प्रकट हो गए। जब गोपियों ने कहा कि हाँ रमण, तब श्री राधा रमण जी प्रकट हो गए। जब गोपियां बोली पृष्ठ माने वल्लभ, कालांतर में वही श्री राधा वल्लभ लाल जी प्रकट हो गए। और क्वासी क्वासी महाभुज, महाभुज कहा तो गोविंद देव प्रकट हो गए। और दास्यास्ते कृपणायास्ते सखे, जब सखे कहा तो श्री बांके बिहारी और मदन मोहन जी प्रकट हो गए। ये साख्य भाव है, ये सखा भाव के ठाकुर है मदन मोहन और बांके बिहारी जी वृंदावन में। प्रभु को ये नाम इतने प्रिय लगे, गोपियों के द्वारा उच्चरित इस नाम को ठाकुर हमारे ब्रज में आ गए, ब्रज में निवास करते हैं। लेकिन तत्काल तो गोविंद का दर्शन हुआ, हुआ नहीं। अब पूरे वृंदावन में ढूंढा। ये पूजा जो वृंदावन में है ना, ये रासस्थली है। ये जो पूरा वृंदावन जो है वो रासस्थली है, पूरा ब्रज रासस्थली है, हाँ, वृंदावन। और पूरे वृंदावन में गोविंद ने रास किया, कोई महल तो था नहीं, हाँ, और कोई वहां था भी नहीं, था तो केवल माँ कात्यायनी विराजमान थी, क्योंकि उनका स्थापना किया था ना गोपियों ने।
गोपियों ने कृष्ण कामना से माँ कात्यायनी का उपासना की। तो श्री कात्यायनी विराजमान हैं और रास के समय भोले बाबा भी आ गए। भोले बाबा भी आ गए थे रास के समय में गोपेश्वर भाव से। तो रासलीला के समय भोले बाबा आ गए। माँ कात्यायनी पहले से ही थी वहां पे विराजमान, बाकी तो वृंदावन सब हाँ, वन ही वन था, तुलसी का वन। और पूरे सौरम्य स्थान में गोविंद ने रास किया। और कन्हैया जब गोपियों को नहीं मिले तो लिखा है, पुनः पुले नमागत्य कालिंद्य कृष्ण भावना समवेता जगो कृष्णम तदा गमन कांक्षित। गोविंद मिलन की कामनाओं को लेकर के गोपियों ने एक सुंदर गीत गाया। मैंने कल बताया था ना कि यमुना है भक्ति, गंगा है ज्ञान और श्री सरयू है वैराग्य। इसका भाव ये हुआ कि तुम कहीं भी गोविंद को ढूंढ लो, पर जब तक भक्ति का आश्रय नहीं लोगे वो तुम्हें मिलने वाले नहीं है। इसलिए अब गोपियों ने कन्हैया को ढूंढना बंद कर दिया। बोले अब नहीं ढूंढेंगे, नहीं खोजेंगे तो क्या करेंगे? बोले कालिंदिया कृष्ण भावना, यानी कि कालिंदी यमुना के किनारे गई, आ गई और यमुना या भक्ति का आश्रय लेकर के वहीं पुकारा गोविंद को, तो गोविंद बाद में प्रकट हुए। तो गोपियों ने यमुना के किनारे बैठ करके जो गीत गाया था, जो गीत गाया, इसी को बोलते हैं गोपी गीत। कितना बड़ा सद्भाग्य है हम लोगों का।
जिन चरणों की कृपा से गोपियों ने गोपाल को जल्दी पाया, माँ कात्यायनी पवित्र सन्निधि में, ब्रजमंडल की पवित्र सन्निधि में, वृंदावन धाम में, वृंदावन धाम में मेरे गोपाल की रास क्रीड़ा स्थली है, माता कात्यायनी की पवित्र सन्निधि। जिन चरणों की कृपा से गोपियों ने गोपाल को जल्दी पाया। और यहाँ बैठकर भी हम वही गीत गा हाँ, गा सकते हैं, जिसको आता है, नहीं तो कम से कम हम थोड़ा गाएंगे, फिर थोड़ा सुन लेंगे बाद में, हाँ, बाकी लोग सुन सकते हैं। जो गोपियों ने गाया था गोपी गीत, भागवत का मुख्य जो प्राण गोपी गीत है। तो जिसके पास स्तुति पत्रिका है, जो पहले दिन से ही मिला है, जिसमें संस्कृत की स्तुतियां आप लोग कई बार साथ में गाए हैं, सुने हैं। आज बहुत भाव से, बहुत श्रद्धा से आइए गोपी गीत का पाठ करते हैं, सब मिलकर करके गा सकते हैं मेरे साथ में। और देखो, संतों का ऐसा आदेश है, संतों का ऐसा कहना है कि गोपी गीत जो व्यक्ति रोज नियम से पाठ करता है ना, उसको गोविंद जरूर दर्शन देते हैं, पक्की बात है। तो हम सब मिलकर के गोपियों के संग गोपी गीत का सुमधुर पाठ करते हैं। आइए भाव से गाएं। बीच में श्री किशोरी जी हैं, चारों तरफ हजारों गोपियां हैं और उन्हीं गोपियों के गोपियों की चरण धूलि में हम लोग उनके साथ विराजमान हैं, होंगे। कदाचित उनको, उनकी कृपा से गोविंद का दर्शन दे देंगे। आइए भाव से गाएं। जो गा नहीं सकता है, तो वो प्रेम से आप लोग सुन सकते हैं। हाँ, हम गाएंगे, थोड़ा गाएंगे और आप लोग उसमें ध्यान कर सकते हैं, उसमें मनन कर सकते हैं। ठीक है, बोलो जय श्री कृष्ण। जयति तेदिकं जन्मना व्रज श्रयत इन्दिरा शाश्वतत्र हि। दयति दयितदृश्यतां दिक्षुतावकाश त्वयि धृता सवस्तं विचिन्वते। शरदुदासये साधु जात सत् सरसीजोदर श्रीमुषादृशा। सुरतनाथ ते शुल्कदासिका वरदने नतो नेह किं वद। विषजलाप्ययाद् व्यालराक्षसाद् शरमारुताद्वै दूतनलात्। वृषमयात्मजादिष्वतो भया दृशवते वयं रक्षिता मुहुः। न खलु गोपिकानन्दनो भवा नाखिलदेहिनाम् अन्तरात्मदृक्। विखनसार्थितो वेषगुप्तये सख उदेयित्वान् सत्वतं कुले। विरचिता भयं विष्णुधूर्यते चरणमीयुषां संसृतेर्भया। करसरोरुकं कान्तकामदं शिरसि देहिना श्रीकरग्रहम्। व्रज जनाति योषितं निजजनस्मया ध्वंसनस्मिता। भज सखे भवत् किं करिस्म नो जलरुहाननं चारुदर्शया। प्रणतदेहिनं पापकर्शनं तृणचरानुगं श्रीनिकेतनं फणिफणार्पितं ते पदाम्बुजं कृणकुचेषु न कृन्देः च मधुरया गिरा वल्गुवाक्यया बुधमनोज्ञया पुष्करे क्षण। विधिकरीरिमा वीरमुह्यतिर्धरसि धूनाप्याययस्वन। तव कथामृतं तप्तजीवनं कविभिरीडितं कल्मषापहम्। श्रवणमङ्गलं श्रीमदाततं भुवि गृह्णन्ति ते भूरिदा जना। प्रहसितं प्रिये प्रेमवीक्षणं विहरणं च ते ध्यानमङ्गलम्। रहसि संविधो या हृदि स्पृशा कुहकनो मना क्षोभयन्ति। चलसि यद्व्रजाचारयन् पशून् नलिनसुन्दरं नाथ ते पदम्। शिलतृणाङ्कुरैः सीदतीति न कलिलतां मनः कान्त गच्छति। तिनपरीक्षये कुन्तलैर्वनरुहाननं बिभ्रदावृतम्। धनरजस्वलं दर्शयन्मुहुर्मनसि न स्मरं वीरयच्छसि। प्रणतकामदं पद्मचाजार्चितं धरणिमण्डनं ध्येयमापदि। चरणपङ्कजं शतमं च ते रमणनास्तेन तनेष्वपर्याहे धिहम्। सुरतवर्धनं शोकनाशनं स्वरितवेणुना सुष्ठु चुम्बितम्। इतररागविस्मारणं नृणां वितरवीरनास्ते धरामृतम्। अटति यद्भवान् ह्रीकाननं त्रुटिर्युगायते तं पश्यताम्। कुटिलकुन्तलं श्रीमुखं ते मुखं च ते जड। उदीक्षतां पक्षं क्रीदृशाम। पतिसुतान्वया भ्रातृबान्धवान् तिविलं ध्यातेऽन्त्यच्युतागता। गतिविदस्तवोद्गीतमोहिता। कितवयोषित कस्त्यजेन्निशि। रहसि संविदं ऋचयोदयम् प्रहसिताननं प्रेमवीक्षणम्। बृहदुरश्रियो वीक्षदामते मुहुरति स्पृहा मुह्यते मना। व्रजवनौकशां व्यक्तिरङ्गते वृजिनहन्त्रयालं विश्वमङ्गलम्। त्यजमनक्च नस्त्वात्वस्पृहात्मा नं स्वजनहृद्रुजं यान्निषुदनम्। यत्ते सुजातचरणं गुरुहं स्तनेश भीता शनैः प्रिय दधिमहि कर्कशेषु। तेनाटवीमटसि तद्व्यथतेन किं स्वीत् कुर्पादिभिर्भ्रमति धीर्भवदायुषाम्। तो इस प्रकार से गोपियां बड़े प्रेम से ये गोपी गीत गाती है। तो इस प्रकार से गोपियों ने बहुत ही सुंदर ये स्तुति गाई, अपने मन की बातों को कन्हैया के सामने रख दिया। विरह में बोलती है कि हे प्यारे, आपके जन्म के कारण ही ब्रजमंडल में स्वर्ग से अधिक ज्यादा वंदनीय हो गया है। सुंदरी और मृदुला की देवी जो साक्षात लक्ष्मी है, अपना निवास स्थान वैकुंठ छोड़ करके वो ब्रज में वास करती है, क्योंकि आप जो ब्रज में पधारे हैं, ब्रजमंडल की वो सेवा करती है। लक्ष्मी जी ब्रजमंडल की सेवा करने लगी है। हे प्रियतम, देखो ये तुम्हारी गोपियां जिन्होंने आपके लिए सर्वस्व त्याग दिया, आपकी विरह में कितनी व्याकुल हो रही है। हमने तो अपने प्राणों को आपके लिए ही सुरक्षित रखा है और वन वन में भटक कर केवल आपको ही चाहते हैं। अब आकर हमको दर्शन देकर, हाँ, दर्शन दो ना हे कन्हैया, हमारे प्रेम पूर्ण हृदय के स्वामी हे गोविंद, हम तुम्हारे बिना, हम तुम्हारी बिना मोल की दासी हैं और आपको ही खोज रहे हैं। तुम शरतकालीन जलाशय में सुंदर से सुंदर रस सच के किरणों की भांति जो कमल होता है, ऐसे सुंदर आपके नेत्र हैं। हे सर्जनों, नेत्र वाले गोविंद, हमको ऐसा लगता है कि किसी को तलवार से मारना ही वध नहीं है, बल्कि हमको लगता है आपके कमल नेत्रों से हमें जो चुरा लिया है और हमारे अंतर्मन को जो आपने चरणों का दास बना लिया है और फिर रोती व्याकुल विरह में छोड़कर हमें चले गए, तो ऐसे हमें व्याकुलता में तड़पाना क्या ये वध नहीं होता? हे केशव, आकर के हमें दर्शन दीजिए। यदि इसी प्रकार हमें विरह के अग्नि में जला करके नष्ट करना ही था तो आपने विषैले जल से कालिया नाग को निकाल करके यमुना जल को प्रदूषण मुक्त क्यों किया? यमुना जल को प्रदूषण मुक्त करके हम ब्रजवासियों को क्यों बचाया?
इसी प्रकार विरह की अग्नि में यदि जलाकर भस्म करना ही था तो पूरे ब्रजमंडल में तो दावाग्नि लगी थी, उसको पान करके आपने रक्षा क्यों की हमारी? यदि इसी प्रकार हमें मारना था केशव, तो गिरिराज उठा करके आपने बरसात से हमें ब्रजवासियों को क्यों बचाया? बह जाने देते, मर जाने देते। इतना ही नहीं, जगह जगह पर पल पल में आपने हमारी रक्षा की और आज हमें रोती बिलखती छोड़कर वन में कहाँ जाकर छुप गए हो? हे केशव, आप केवल यशोदा नंदन नहीं हो, बल्कि प्राणी मात्र के अंदर आत्मा के दृष्टा हो केशव। ब्रह्मा जी से बहुत प्रार्थना की गई, ब्रह्मा ने बहुत प्रार्थना की। ब्रह्मा की प्रार्थना पर, देवताओं की स्तुति पर आप सबके संकट को दूर करने के लिए यदुवंश जैसे पवन कुल में अवतरित होकर आए हो केशव। हे केशव, यदुवंश में इतना कठोर तो कोई भी होता ही नहीं है, आप इतने कठोर बने कैसे? हे ब्रजवासियों के पीड़ा को हरण करने वाले गोविंद, हम आपके किंकरी हैं और अपने जलरु गगनम चारु दर्शय, अपने मुख कमल का आप हमें दर्शन करा दो केशव। आप जानते हो आपके चरणों का कितना चमत्कार है। प्रणत देहिनाम पाप कर्षणम, आपके चरणों, आपके चरण जो है ना, उन चरणों की शरण में ग्रहण करने कर लें, उसके पाप का आकर्षण कर देता करते हैं आप। और आज वो चरण कैसे हो गए?
तृणी चराणु हो गए। तृणी को चरने वाली जो गाय है उनका अनुगमन करने वाला आपके चरण बन गए। वास्तव में तो ये श्री निकेतन है, इनमें लक्ष्मी जी का वास है। इन कमल चरणों को आप वन में मत भटकाओ। हाँ केशव, इन्हें तो हमारे वक्षस्थल पर आसीन करो, हमारे हृदय पर आसीन करो, क्योंकि वही उनका स्थान है। आपको याद है, आप जब गौ चराने के लिए जाते तो आपके माधुर्यमयी वाणी को सुनने के लिए हम अटारियों पर चढ़ जाती, मौका में बैठकर सुनती, गोविंदा आ रहे होंगे, गोविंदा आ रहे होंगे। आज आप इतने कठोर क्यों बन गए? एक बार आप माखन चुरा के जा रहे थे प्रभु, तो मैं आपके पीछे पीछे दौड़ी, तो तपती हुई बालू का में आप जाने लगे। तो गोपी ने कहा, नितम पदीनव नितम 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 तु किमतेन आहत पीतः पीतः भूमौ माधव मा भाव महाभाव। मैंने कहा था कि माखन चुराने, माखन तुमने चुरा लिया तो कोई बात नहीं केशव, नवनीत तो है पर आहत पीतः पीत भूमौ, ये भूमि बड़ी तप रही है गोविंद माधव, माधव कन्हैया महाभाव, मत भागो मत भागो। आज उन्हीं चरणों को कड़िल के कांटों में ले गए आप, कंकरेली जगह में ले गए। हम बिना मोल की दासी आपकी विरह अग्नि में जलकर जल के भस्म हो रही है केशव।
आप ये कहोगे आपकी प्रेम, आपकी श्रद्धा सच्ची नहीं है। अरे सच्चा प्रेमी तो मेरा दशरथ जी थे, जिन्होंने जब देखा कि राम नहीं आए तो प्राण त्याग दिए। आप मेरी विरह में रो भी रही हो और जीवित भी हो। सच्चा प्रेमी तो हमें उसको अपना समझे जो हमारे विरह में प्राण ही छोड़ दें। गोपियां कहती हैं कि यदि ऐसा आप सोच रहे हो तो हम यही कहना चाहेंगी कि आपके विरह में दशरथ जी तो जीवित रहे नहीं, पर माता जानकी कितने दिन जीवित रही अशोक वाटिका में। और हनुमान जी महाराज जब लौट करके आए तो उनको ल-, उनको गले से लगाया। राघवेंद्र ने पूछा, मेरे वियोग में जानकी की प्राणों, प्राण तो निकल नहीं गए होंगे? तो हनुमंत ने जवाब दिया था कि नाम पारुः दिवस निशे ध्यानं तुम्हारे कपाट लोचन निज पद जंत्रितः प्राण जाए के की वाट। आपका नाम रूपी पहरेद्वार 24 घंटे माता जानकी की प्राणों का रक्षा करता है, लेकिन नाम रूपी प-, पहरेद्वारों को धक्के मार के प्राण निकलना चाहें, चाहते हैं तो ध्यान तुम्हारा कपाट, आपका ध्यान रूपी कपाट लग जाता है। लेकिन उसको भी जब खोलकर जब प्राण निकलना चाहें, चाहते हैं, राम के विरह में नहीं रहना शरीर में, हमको चले जाने दो, तो लोचन निज पद जंत्रित, जंत्र बोलते हैं ताले को, ताला लग जाता है। जो प्राण जाएं, केवट गोपियां कहती हैं हम आपके विरह में मरना चाहती है कैसा, हमारा प्राण अंत हो जाए, बिजली हमारे ऊपर गिर पड़े, हाँ, गिर जाए, इसमें।
स्वीकार है हमें, हाँ, हमें कोई आपत्ति नहीं है। आपके विरह में यदि हमको मरण मिल सकता है तो। हर तव कथामृतम तप्त जीवनम कविविरहितं कल्मषापहम। गोपियां कहती है कि आपके विरह में मरने का मन है हमारा, पर आपकी जो कथा हमें मरने नहीं देती। क्यों? क्योंकि तव कथामृतम तप्त जीवनम, संसार के ताप से तप रहे हैं जो मनुष्य हैं, उनके ताप को मिटाने के लिए आपकी कथा तो अमृत के समान है केशव। आपकी कथा अमृत तुल्य है। आध्यात्मिक ताप, आदिदैविक ताप और आदि भौतिक ताप, तीनों तापों को मिटा मिटाती है आपकी कथा। और संसार की जितनी ताप हैं उनमें तप रहा है जो मनुष्य, उस ताप और संताप को मिटाती है आपकी कथा। और हम नहीं कहती केशव ये बात, कवि विरहितम, बड़े बड़े कवियों ने कहा है, बड़े बड़े महापुरुषों ने कहा है। और कैसे और कैसे ही आपकी कथा, आपका कथा कैसा है? बोले कल्मषापह। कल्मष माने पापों को नष्ट करने वाली कथा। आपकी कथा पापों को मिटाने वाली है केशव। आहा। और जीवन तो उसी का धन्य है जो आपकी कथा का गान करते हैं, कथा का श्रवण करते हैं, कथामय जीवन जीते हैं, उसी का जीवन धन्य है। हम क्या करें, कथा मरने नहीं देती है। आपको याद है केशव, अब जब गौ चराने के लिए जाते तो एक एक पल हम आपके वियोग में कैसे व्यतीत करती।
कहती है टूटीर युगायो तम पश्यताम। गोपी कहती है आपके बिना, हम्म, आपको बिना देखे एक टूटी का समय, हम्म, एक पल, एक पल, एक एक पल जो गिरता है ना, हमारा इस प्लग गिरने में जो टाइम लगता है, इसका भी तीसरा भाग यानी कि इससे भी कम का समय आपको बिना देखे एक युग के समान हमें व्यतीत होता है। प्लग उसको कहते हैं, ये आई ब्राउज होता है ना, आँख के ऊपर जो आई सील होता है, वो बिलकती है ना, आँख फड़कता है, तो उसको कहते हैं। तो कहते हैं कि पलक गिरने से, गिरने में जो टाइम लगता है, इसकी भी तीसरा भाग यानी इससे भी कम समय, कितना जल्दी से फटक करके बंद होकर के खुल जाता है, आप नोटिस करते हैं, तो उसका भी तीसरा भाग, उससे भी कम समय का आपके बिना, आपको बिना देखे एक युग के समान व्यतीत होता था, होता। ये गोपियां कहती है, एक युग जैसे प्रतीत होते, आपको दया नहीं आती, आपको करुणा नहीं आती। एक गोपी बोली, आप ये सोच रहे होंगे बड़ी भक्त बनती हो हमारी, लेकिन तुमने छोड़ा ही क्या है जो हम तुमको मिल जाएं। तो पतित सुन्मया भ्रातृबन्धवान् अति विलंग्यते त्युतागता। हम क्या छोड़ सकती है? पतियों को छोड़ा, बच्चों को छोड़ा, परिवारों को छोड़ा, उनकी बाता का उल्लंघन करके चली आई है। हे अच्युत, नक्शवती स्वरूप पात्य स अच्युत, आपका नाम अच्युत है, जो अपनी जो अपनी कभी वजन से गिर नहीं, नहीं गिरते, कभी अपने स्वरूप से गिरता नहीं, कभी अपने वाणी से विमुख होता नहीं, उसको अच्युत कहते हैं। तो शरण में आने वाले को मैं कभी छोड़ता नहीं, जो मेरे शरण में आता है उसको मैं कभी छोड़ता नहीं हूं, ये आपका वचन है। फिर आज क्यों आपने वचन से मुंह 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 मोड़ मोड़ लिया है? आज क्यों अपने वचन से मुंह कर गए? क्यों हमें रोते बिलखते छोड़कर चले गए? हम तो ब्रजवासी हैं गोपाल, ब्रज के वन में निवास करने वाली हैं, ज्ञान का अवलंब नहीं है, कर्म में प्रवृत्ति नहीं है, भक्ति की जानकारी नहीं है हमें। हम तो इतना जानती है कि गोविंदा हमारा है, आप हमारे हो और हम आपकी हैं। किसी को ज्ञान का अवलंब होता होगा, हमारा अवलंब तो आप हैं, और न पधार और यदि न पधारे तो हम निश्चित रूप से मर जाएंगे। गोपियों ने विभिन्न मंत्रों के माध्यम से अपने मन की बात कही। कन्हैया ने कह दिया बस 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 बहुत हो गया। होता सा वीरवर शौरी स्मयमान मुखं भुज पीताम्बर स्वरधर रघुवीर साक्षान्मन मत मनमत। इन गोपियों की मनस्थिति को जब मेरे गोविंद ने देखा तो गोपियों के मध्य में ही कन्हैया प्रकट हो गए।
अच्छा, एक बात समझ, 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 समझें जरा कि यहाँ लिखा है तासम गोपीनाम मध्य, गोपियों के बीच में कृष्ण प्रकट हो गए। क्यों जी? कहीं कृष्ण बाहर चले गए होते तब उनको कहना था तासम गोपीनाम मध्य आगते सती, गोपियों के बीच में कृष्ण आए। लेकिन सुखदेव जी ने कहा, सुखदेव जी ने यहाँ पर ऐसा तो नहीं कहा। सुखदेव जी, सुखदेव जी महाराज कहते हैं कि तासम अविर्भूत, यानी कि गोपियों के बीच में प्रकट हो गए। इसका क्या मतलब है? वो कहीं गए थोड़ी ही थे, वो बीच में होती, हाँ, होते थे, बीच में ही, हाँ, कन्हैया बीच में ही थे। क्या मतलब? अरे भाई, सोलह हजार यूथ की गोपियों के, और एक एक यूथ में कई कई हजार गोपी हैं। लाखों की संख्या जिन गोपियों की हो, वहां कोई पुरुष गोपी यदि बन के रह जाए तो पता चलेगा क्या? लाखों जहां बहनें हों, जहां माताएं हैं, वहां कहीं फरिया फरिया ओढ़ करके कोई पुरुष भी अगर माताजी बनकर बीच में चला जाए तो पता चलेगा क्या? गोविंद गोपियों का परीक्षण, परीक्षा लेने के लिए, परीक्षा लेना चाहते थे। इनका भाव मेरे प्रति कैसा है, उनका अभिमान जब देखा तो मेरे गोविंदा ने एक सुंदर सी चदरिया ओढ़ ली। आहा। और गोपी कहती है श्री कृष्ण आप कहाँ हो? गोपी कहती है हे प्राण बल्लभ कहाँ हो? तो ये भी कहते हैं प्राण बल्लभ कहाँ हो? कन्हैया ने देखा बहुत हो गया, इनका भाव तो बहुत निर्मल है। तो तासाम वीरभूत, फरिया ऐसे हटाई और मुरली लेके खड़े हो गए। बोलो जय श्री कृष्ण। आना थोड़ी था, अब आते तब तो बोलते अब गोपियों को कैसा लगा।
तम विलोक्य गतम पेष्टम पृत्यु दृशो बलः उपतस्तुयुगः पद सर्वतन्नो प्राण विभागतः। कितनी सुंदर बात कह, हाँ? कितनी सुंदर बात कह रहे हैं भगवान सुखदेव जी कि गोविंद जब पधारे, गोपियों को ऐसा लगा जैसे शरीर से निकला हुआ प्राण वापस लौट आया। जैसे शरीर से निकला हुआ प्राण वापस लौट आया क्या? अरे गोविंद जी तो उनका प्राण है, कन्है कन्हैया ही तो ब्रज का प्राण है। अब कन्हैया आ गए महाराज तो मत पूछो कितनी प्रसन्नता हो गई। हाँ? गोपी गोपी कोई कोई दौड़ी, दौड़ दौड़ पड़ी, पंखा चल रही है, कोई चामा डुला रही है, कोई हाथ में सहला रही है, कोई चरणों को सहला रही है, कोई शरीर में कांटे तो नहीं लग गए। और कुछ गोपियों ने तो टेढ़ा नजर से ऐसे देख रहे हैं, मानो खाई जाएगी क्या। हा? कन्हैया बोले, ऐसा क्यों देख रहे हो मुझे? गोपी बोली, बात करनी है आपसे दो दो। गोपाल बोले, क्या बात है, बोलो। गोपियों ने प्रश्न कर दिया। कन्हैया कुछ ऐसे होते हैं, प्रेम करने वाले से प्रेम करते हैं। भजंतो न भजन्ते कह एक एतत् विपर्ययम नोभयमास भजन्ते के के तन ब्रूहि साधु भो। यानी कि हे महात्मा जी, हमारे प्रश्न का जवाब दे दो। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो प्रेम करने वाले से भी प्रेम करते हैं और कुछ लोग प्रेमी नहीं करने वाले से भी प्रेम करते हैं।
और कुछ लोग प्रेम करते ही नहीं है। तो हा? कुछ लोग ऐसे भी हैं जो दोनों में किसी से भी प्रेम नहीं करते। तो आप सबसे श्रेष्ठ आपको कौन लगता है, किसको मानते हैं? प्रभु ने कहा सुनो, प्रेम के प्रेम के बदला में प्रेम, मुझे लगता है वहां थोड़ा स्वार्थ आ जाता है। प्रेम नहीं करने वाले से प्रेम जैसे करुणा पितरो यथाम, यानी कि माता पिता जो होते हैं ना, यदि पुत्र नालायक भी हो जाएं तो भी उससे प्रेम ही करते हैं, अपना तो है ना। लेकिन दोनों में किसी से मतलब नहीं रखते हैं। ऐसे व्यक्ति, ऐसे महापुरुष चार प्रकार के होते हैं, ध्यान से सुनना। एक तो होते हैं आत्माराम, दूसरे होते हैं आत्मकामा, तीसरे होते हैं अकृतज्ञ और चौथे होते हैं गुरुद्रोह। देखो, जो आत्मा में रमण करते हैं उसे कोई मतलब नहीं, नहीं उसको कोई भी मतलब नहीं है। प्रेम करो तो भी बढ़िया, नहीं करो तो भी बढ़िया, आत्मा रमण है। जिसकी कामनाएं पूर्ण हो गई उसको तो कुछ भी नहीं चाहिए। तुम प्रेम करो तो भी अपनी भला से नहीं करोती, करो तो अपनी भला से कर लो तो स्वागत है, हाँ? कर लो तो स्वागत है, और नहीं कर लो तो भी स्वागत है। ये दोनों महापुरुष उच्च श्रेणी के होते हैं, आध्यात्मिक रीति के होते हैं, आत्माराम और पूर्ण काम। लेकिन यदि लौकिक दृष्टि से देखें तो प्रेम के बदले में प्रेम न करना ये कृतज्ञता जैसा लगता है। और देवियों, प्रेम जिसने किया उसके प्रेम के बदले में, बदले भी हमने प्रेम तो किया नहीं, और प्रेम करने वाले को तकलीफ और दे, ये गुरुद्रोही का लक्षण है। हम्म? अकृत क्या बोलते हैं, अकृत, अकृत, अकृतज्ञ बोलते हैं, अकृतज्ञ गुरुद्रोह। गोपी बोली, हमें तो तुम चौथे नंबर वाले लग देखते हो। कन्हैया बोले कैसे? हमने सर्वस्व त्यागा आपके चरण में आई और प्रेम के बदले प्रेम करना तो कुआ भाड़ में गए, गया, हमको उल्टा ही तकलीफ दिया, तड़पाया। और गोपियां इतनी बोल रही थी तो मेरे गोविंद के आंखों में आंसू आ गए। और कन्हैया कहते हैं, देवियों मैं आपसे बता नहीं सकता, आपकी बराबरी कौन कर सकता है। नाहं तु सख्यो भजतोऽपि जन्तुं भजाम्यमीशा मनुवृत्तवृत्तये यथा धनो लब्धधने विनष्टे कंचीन तयान् वृत्तितो न वेद। भगवान कहते हैं कि मैं जीव को मिलके एक बार अंतर्ध्यान होता हूं। क्यों? इसका एक भाव है। यथा अधन लब्ध धने विनष्टे, किसी निर्धन व्यक्ति को, किसी नितांत विपन्न व्यक्ति को आंखों की संपत्ति मिल जाए, अरबों की संपत्ति मिल जाए, बहुत बड़ा धन मिल जाए और फिर वह व्यक्ति का वह धन नष्ट हो जाए, तो वो धन को बार बार प्राप्त करने के लिए चेष्टा करेगा। कैसे वो धन को मिले, कैसे वे मैं पाऊं इस धन को, पुनः मैं प्राप्त कैसे करूं। देवियों, एक बार मिलना, एक बार मिल करके जीव को मैं इसलिए अंतर्ध्यान होता हूं कि उसकी मनस्थिति में मुझ में मिलने का तड़पन और ज्यादा बढ़े। और एक बात मैं कहता हूं कि लोग बहुत ज्ञान की बात बहुत करते हैं, वैराग्य की बड़ी चर्चा करते हैं देवियों, लेकिन ज्ञान क्या है, वैराग्य क्या है, त्याग क्या है, ये किसी को प्रत्यक्ष देखना है तो गोपियों के जीवन में देखा, देखो। यामा भजन्दुर्जगृहे श्रीखलाम, अपने जो त्याग किया है देवियों, वो त्याग तो कोई कर नहीं सकता। वो तो किसी भी सामा, वो तो किसी में सामर्थ्य नहीं है। मेरे लिए सर्वस्व त्यागा, मेरी परीक्षा में आप पास हैं और मैं रास विहार करूंगा। गोविंद जैसे रास विहार करने को तैयार हुए, सही वहां कामदेव आ गए। हाँ? कृष्ण बोले आप कौन हैं? बोले हम काम हैं। यहाँ कैसे आए? बोले सुंदर स्त्री सुंदर पुरुष वहां तो अपना आ ही जाते हैं। कन्हैया बोले लेकिन शिव के रूप में तुमको जलाकर भस्म कर दिया था, भूल गए? हम ही तो बैठे थे अंदर। बोले तपस्या करने वाले को तकलीफ देता हूं तो मेरे को जलना ही पड़ता है। हाँ, हाँ जी, लेकिन राम अवतार में भी हमने तो तुम्हारा गद्दाल तो गलने नहीं दी थी। बोले महाराज, राम अवतार में तो आप एक पत्नी व्रत थे, एक पत्नी व्रती थे, और जो एक पत्नी व्रत धारण कर, करते हैं ना, वो तो ब्रह्मचारी ही माने जाते हैं। ऐसा नियम है, भागवत में भी वर्णन आता है। जो एक पत्नी व्रत धारण करता है वो शास्त्र, शास्त्र के दृष्टि में एक पुरुष से, एक रूप से ब्रह्मचारी ही होता है। जैसे सपने में भी जिस नारी ने पर पुरुष को दर्शन नहीं किया वो पतिव्रता मानी जाती है। श्रेष्ठ ऐसे ही पत्नी के अलावा पर नारी का चिंतन भी उसके मन में न आए, न आया हो, ऐसे मनस्थिति जिसकी है उस पुरुष को भी ब्रह्मचारी कहा जाता है। ये शास्त्र का मत है। तो रामचंद्र परंदारान चक्षुषा नाभि पश्यति, वाल्मीकि रामायण में लिखा है कि भगवान राम ने तो जानकी को जिस दृष्टि से देखा उस दृष्टि और भाव से किसी नारी को देखा नहीं। कोई नारी उनके सन्मुख आती या तो बहन के रूप में देखते या तो माँ के रूप में देखते। इसलिए भगवान राम मर्यादा पुरुषोत्तम हैं, सबके आदरणीय हैं, हमारे प्राण हैं, और वे निश्चित रूप से एक भाव में ब्रह्मचारी हैं। लेकिन यहाँ <laughs> यहाँ लाखों विश्व सुंदरी गोपियाँ और त्रिभुवन सुंदर नीलमणि आप गलमैया देके रास रचाओगे, इधर मेरे बाण चलने वाले हैं। कन्हैया मुस्का, कन्हैया मुस्कुरा करके बोले कि सुन लो कामदेव जी, अब यहाँ तो तुमको अजीब तरीका से ही जीतेंगे, अनोखे तरीका से जीतेंगे, क्योंकि कृष्ण चरित्र में हर काम अनोखी, हाँ, अनोखा ही तरीका से करते हैं ना कन्हैया। तो कन्हैया कहते हैं कामदेव से कि अनोखे तरीका से तुमको हाँ, जीत लेंगे।
हाँ, तो ये बता रहे हैं कामदेव से। तो इधर काम को भी अनोखे तरीका से जीतने का मन है कन्हैया का। बोलिए जय श्री कृष्ण। कौन सा युद्ध करेंगे, केले वाला कि मैदान वाला? अब तो दोनों हाथ मैदानों में ही होगी। हाँ, आहा, मैदान में करना है। विवाह कर, हाँ, विवाह करके पत्नी रूपी केले का आश्रय लेना अलग बात है, लेकिन विश्व सुंदरी नारियों के बीच में रह के भी मन को जीतना ये तो मैदान का युद्ध है। और मेरे गोविंद गोपियों के साथ में रास विहार कर रहे हैं। आइए दो मिनट हम लोग रास में सम्मिलित हो जाएं। पादन्यासै भुजविधूतभिः सस्मितर्विभूविलासै भजन मध्ये छलकुटपटर्यै कुण्डलै गण्डलोलै सुध्यानमुख्य कवर शनग्रन्थया कृष्णबद्धो गायात्ततस्तं तडित एवता। मे चक्रे। बाप रे, ऐसा रास किया गोविंद ने, जितने गोपी हैं उतने स्वयं कृष्ण बन गए। गलबैयां दे करके रास रचा रहे हैं, आलिंगन करके रास रचा रहे हैं। लिखा है कोई गोपी थक जाती तो गोविंद को अपने मुखारविंद को स्थापित करके विश्रांति का अनुभव करती। नृत्यति गायति काचिन काचिन नुपुर में खला। कोई गोपी, हाँ, कोई गोपी गाते हैं तो कोई गोपी नृत्य करती है, और एक गोपी तो नृत्य करते करते इतने थक गई कि गोविंद इनके चरण ही दबाने लगे। बोलिए जय श्री कृष्ण। जहां बैठे और पलोट पलोलट राधिका पायन, वही तो सेवा कुंज है, वही धन गई थी। किशोर जी चरण दबाए और आकाश मंडल में भीड़ लगी है देवताओं की, देवांगनाओं की। तो यह देखते देखते देवांगनाएं मूर्छित हो गई, चंद्रमा सशंकित हो गए, कामोदित्व भावनाओं का पूरा विस्मरण हो रहा है रास मंच में, अपने पूरे तेज पर हैं वो, लेकिन काम को तो वो उल्टा ही लटका लटका रखा है गोविंद ने। काम के पूरे साधन हैं पर काम का जोड़ कुछ नहीं है। भगवान का इस तरह रास का वर्णन कर रहे हैं पूज्य श्री सुखदेव जी महाराज। पूरे श्रृंगार भाव का वहां पर दर्शन करवा दिया है? शंकर जी दर्शन करने आए, ऐसा गर्ग संहिता में लिखा है। शिव जी बोले हम जाएंगे, बोले नहीं अंदर नहीं जा सकते। गोपियों ने उनको बाहर ही रोक दिया। क्यों? बोले अंदर पुरुषों का प्रवेश नहीं है। तो महाराज वहां पर क्या हुआ, भोलेनाथ से बोले प्रेम सरोवर में डुबकी लगाओ। डुबाने जब बाबा ने डुबकी लगाई तो बाबा नथिनिया वाला गोपी बन गए। बोलिए जय श्री कृष्ण। शंकर जी गोपी बन गए। और इस प्रकार से गोपेश्वर महादेव बन गए। बोलिए गोपेश्वर महादेव की जय।